किसी भी mutual fund scheme में अगर S.I.P करने का सोच रहे हो तो आज के session में जो बात हम करने वाले हैं उसको बड़े ध्यान से समझेगा क्योंकि अगर इसमें गोल माल किया इसमें थोड़ी से भी गलती दिखाई लापरवाही दिखाई तो सर एक करोड का नुकसान हो सकता है एक करोड का आपका जो लाखों या करोडों का रेटन बन रहा था उसमें बहुत बड़ा amount घट के आपको मिलेगा बहुत बड़ा amount कैसे या ध्यान समझेगा आज सर माल लेते हैं दो दोस्त हैं एक है अमित और दूसरा है राज अमित 5,000 रुपे पर मंथ इंविस्ट कर रहा है 30 साल तक करेगा राज भी वही कर रहा है 5,000 रुपे पर मंथ इंविस्ट कर रहा है 30 साल तक करेगा अलग-अलग mutual fund में नहीं सेम मिचल फंड में सेम स्कीम में इवन सेम फंड मैनेजर भी हो दोनों का मतलब डिटो सब कुछ सेम है लेकिन फिर भी अमित को तीस साल बाद सर साढ़े तीन करोड मिलेगा लेकिन राज को 4.4 करोड मिलेगा कैसे यह आपके साथ भी हो सकता है आपने जो मान के रखा है का लेकिन वहीं आपका दोस्त आपका कोई पड़ोसी रिस्तेदार उसी फंड में उसी स्कीम में वेच करके आप एक करोड लोगे लेकिन वह दो करोड लेगा तो खुझली कितनी तीर जोगी ज़र सोचो आदमी आज के समय में आपने दुख से दुखी नहीं है दूसरों के हम को हम को एक करोड उसको दौकरोड सिंवी कि मैशे रिकर लेगा अट में लगष दिए तो कांस से अच्ट की वज़े जिस कॉनसेट को कहते हैं रेगूलर प्लान या ग्रोथ प्लैन कि एक धुघ से रिगूलर आप को हुटा है ऌप को यफी आप कोई भी मूच्रफंट की क्या कोई भी कैसा भी करो उसमें regular और ग्रोथ सब में होता है एक स्कीम में यह दोनों होगा फर्क क्या होता है रेगुलर में जब आप इन्वेस्ट करते हो न तो रेगुलर में यह हो आप यू और यह है मिच्वल फंड वाली कंपनी अ-एम सी एसेट management company कुछ भी कहो सर आप दोनों के बीच में आ जाता है एक distributor जब आप offline किसी से मिच्वल वाली कंपनी में डाल रहे हो तो तो पांस हजार रुपए आपकी जब से जाकर के यहां पास नहीं पहुंचेगा यहां थोड़ा सा निकल करके इसके पास चलाएगा कैसे समझाता हूं कर or nth a2 पैसा जायेगा और उसे जायेगा में चुल की अपको सब्रसक्राइब कमीशन ठीकिए फैस परशन फैसे रेशियों लेती है ऐसा कमीशन ठीक है एक परस्ट दो परशन पुछ अदा परशन कुछ जिर्ओ पैट परसन जिरो पॉइंट सेवन पर्षंट जो भी सर किसी स्कीम में अगर उसी स्कीम में एक परसेंट एक्सपेंस रेशियो लगने वाला था ना कमिशन लगने वाला था तो विकॉज अफ रेगुलर सर वो दो परसेंट हो जाएगा सर डबल डबल का फरका जाता है 0.5 परशन जहां लगने परशन लगेगा जहां एक परशन लगने वाला था पता चले दो परशन लगेगा विकॉज आफ रेगुलर अब छोटी सी चीज नहीं देखते सर किसी भी प्लान को खरीदने से पहले ना यह देख लिया करो वो रेगुलर है डाइरेक्ट है आपको डायरेक्ट में करना है नहीं करना अच्छा रेगुलर में कब आप करते हो जब डिस्ट्रिब्यूटर से ले रहे हो और आपको सपोर्ट टाइम टू टाइम डिस्ट्रिब्यूटर का चाहिए होता है कि हमारी मदद करेगा कुछ ठीक करेगा हमारा आसू सुपोच्ट रहेगा हमको रोना ना होगा एक का दो हो गरे चोड़ा लैंट फेंट लेग प्रसंट का्रण अघिम फैक्त देखाता हूं टॉट हिए अगर डायरेक्ट प्लान ले तो शब्सक्राद डायरेक्ट तो डायरेक्ट में आप और मूच वल्फंड डायरेक्ट तो इसमें जहां दो परचंट लगने वाला था अब लगेगा इधर सिर्फ एक परसेंट अब जलाइसका इंपक्ट सम्झों सर इसका इंपक्ट कुछ ऐसा होता है कहा चला तो ही यह कि खुले है हमने गुगल पर साइच कर लिया सेच कर लिया है अविक साइपी आगया तो कोई भी इसमें अप खोल लेना है अब यहां पर जैसे राज अर्डै आम्जामपल लिया तो राज और्म ए grammar पहले थो लिए तो अब हाए तो हमने पांच हेजार रुपे राजवाला और अमित वाला दोनों का ले लिया सर अमित ने रेगुलर में किया था और राज ने डिरेक्ट में किया था अभी पहले अमित वाला समझ लेते हैं सर 15% का रिटर हम एन्वल माल लेते हैं मिल रहा है क्यूं मिलता है 15% हमने यह बहुत सारे सचन में बात कर लिया ठीक है ऑन एन एवरेज हिस्ट्री के बेस पे अगर आफ निफ्टी का बीस साल का इतिहास देखते हो तो लगबग 15% से उपर का रिटर है तो हम भी माल लेते हैं मिचल फंड में 15% से उपर का ठीक है तो हमने 15% उस इसाफ से लिया सर अमित को मिला 3.5 करोड पांच हजार रुपए तीस साल तक 15% के इसाफ से 3.5 करोड अमित को मिल राज ने डायरेक इंवेस्ट कूया तो उसको एक पर फाइदा मिलेगा ना दो परेशन के वाज से एक ही पर सिलिद लगा तो एक पर सιαर को पीचार को यहाँ बचार नहीं वामित विचर को नहीं हुत Ł wear Zach मिलना अговर् 1.介じ तो यह खेल होता है यह डायरेक्ट और रेगुलर का एक्सपेंस रेशियो बढ़ जाता है रेगुलर प्लान में और एक्सपेंस रेशियो घट जाता है क्यों क्योंकि बीच में तो यहां पर आपको ध्यान देने की ज़रत है लॉंग टम में बड़ा इंपक्ट ऐसे क्रेट होता है अच्छा डायरेक्ट में भी जाने के बाद आपको एक और चीज धना ड्रक्जनाइसर पिज़रत थै क्यों दूरा का और मिलेगा एक मिलेगा डीविडेंड बेस्ट प्लान डायरेक्ट में यह जयने के बाद डीविडेंड बेस्ट कह लो या बोनस बेस्ट कहलो ठीक है आपको कुछ नकुछ सलाना बोनस मिलता रहेगा यह डिविडेंट मिलता रहेगा हमने लास्ट सेशन एस ड़लूपी पर किया था सिस्टेमाटिक विड्रॉल आप मिच्वल फंड से टाइम टू टाइम महीने का महीना पैसा निकाल सकते हो वह भी तो वह इस केटिगरी में आता है ठीक है लेकिन इस केटिगरी में जाने का मतलब चुकि time to time अब को पैसा मिल भी रहा है तो आप सोच्व के 30 साल बाद 40 साल बाद 50 साल बाद बहुत मोटा फंड तो मोटा फंड आपको मिलेगा नहीं क्यूंकि time to time withdraw भी तो हो रहा है दूसरा होता है सर ग्रोथ प्लान तो मेरे हिसाब से अगर आप बड़ा वेल्थ क्रिएट करना चाहते हो तो आपको ग्रोथ में चाहिए अगर मंतली एनवली कुछ पैसा आपको चाहिए मिच्वल फंड से तो नो डाउट आप इसमें चाहिए ठीक है इसी केटेगरी में आता है लेकिन अगर आपको लंबे समय बाद बड़ा वेल्थ क्रिएट करना है आपको महीने बार या हर्जाल कुछ निकालने के रिक्वाइमेंट नहीं है तो ग्रोथ में जाए लंबे समय में कमपाउंडिंग का बहुत तगड़ा पायदा आपको यहां म मिल रहा है आपको देखने में अच्छा लएगा अरे बहेंगे में कुछ पाइसा आ रहा है लेकिन उसके चेकर में कमपाउंडिंग इंपक्ट होगा रहा है लंबे समय तक अगर वो फंड जमा है तो कमपाउंडिंग का फाइदा आपको वहां कम मिलेगा तो इसलिए वेल् वीडियास वो सब भी बता देता हूं आज आपको आज के आपको सेशन में मैं मोबाइल पर अपनी स्क्रीन शेयर कर देता हूं हाँ अब आपको मेरी स्क्रीन दिख रही होगी और मैं खोल देता हूं सर एंजल वन अचा पहले बता देता हूं एंजल वन ने हमारे को पैसे नहीं दिये हैं इस वीडियो को इस स्ट्रीन को दिखाने के लिए इंजल वन हमारे स्पॉंसर स्पॉंसर नहीं है इस वीडियो के लिए हम एफिलेट पार्टनर जरूर है डिस्रिप्शन में हमने डाउनलोड करने का लिंक दे रखा है उस लिंक से अगर आप इंजल वन डाउनलोड करके आप भी मिच्वल में इंवेस्ट करते हो तो थोड़ा सब्सक्राइब कर देते हैं सब्सक्राइब करोगे तो आपको देखो लिस्ट मिल रही है सर यहां पर देखो लिख क्या रहा है डायरेक्ट सरी डायरेक्ट प्लान ग्रोथ ग्रोथ भी है डायरेक्ट भी है सर यहां पर भी देखो डायरेक्ट प्लान ग्रोथ डायरेक्ट प मिल जाता है मुझे अच्छा लगता है रिकमेंडेशन मैं नहीं कहूंगा मुझे अच्छा लगता है यह तो फ्लेक्सी वाला या फिल लाज क्या चुक्त कि मैं पहले भी कह चुका हूं सर दसका बीस नहों चलेगा लेकिन दसका पांच नहीं होना चाहिए मेरे लिए वह प्लान गोथ इस पर मैं क्लिक कर लेता हूं ठीक है इस पर क्लिक करों अधर डिटेल आ जाएगा अधरवाइस पे करके यहां से डिरेक्ट एसाइपी सुरू हो सकती है वह तापको पता हिए अब ध्यान से समझेगा सर यहां पर यह बता रहा है सा देखो बीस परसेंट का र रहा है इसी इस आप से अगर मैं 30 साल का देखूं सरे फंड में रिकमेंडिशन नहीं है इसा मैं रिकमेंड कर रहा हूं ठीक है इस आप से इस फंड का मैं लास्ट पर्फॉर्मेंस के बेस पे अगर 5000 रुपय आप इसमें इन्वेस्ट कर रहे हो जैसा और 21 इसने अभी तक निकाल के दिया है और पांस साल के लिए फंड छोड़ो तो यह कित्ता दे रहा है सर यह टोटल दे रहा है पांच लाग बत्तिस जार इसे तरीके आप कैल्कुलेट करोंगे 30 साल के लिए तो 30 साल अगर 21 परशंट की देता रहा जो कि बहुत मुश्किल है 15 परशंट ही मानो लेकिन अगर 21 भी दे दिया तो यह 14 करोड 96 लाक रुपए यह टोटल यह बनके आ रहा है सरी टोटल यह बनके आ रहा है लेकिन इस किसी भी मिच्वल फंड में इन्वेस्ट करने से पहले आप जरा ध्यान से कुछ चीज़ा आपको देखनी है यह तो चलो मैंने ऐसे ही एक क परसंट चला जाता है और जिसकी वजह से एक करोड आपका आपके पास ना करके समझ रहो नहीं तो वह हो जाता है दूसरी बात एक्जिट लूड एक्जिट लूड क्या होता है देखो यहां साफ साफ लिखा हुआ है एक परसंट लगेगा सर इफ रिडीमड स्विच हुआ है इसा नी दस लजार रूप़े दिया और आपका गेन एक हजार रुपए है तो एक हाजार लूप एक पर पर पर्संट लगेगा है तो सि ग्यारा हजार बर एक परसंट आपका लगेगा अगर एक साल के अंदर ही आप रफू चकर हो जादे भी हमको करना है यह कोई साल लगेगा दूसरे सारो इतता लगए गा थैस्ट साल कूछ न हें लेगा ऐसा कुछ लाएगे बात यह एक साल के लिखे ईक साल channel के बाद निकालो दो नहीं लग लगेर आप पुछोगे पर फंड छोड़ो अभी भी आयो तुरन चले जाओगे तुरह रुको या नासता पानी करो एक ही साल तो हुआ भी खाना मिना खा के जाना दो तिन साल रुको दस साल रुको ऐसा कहिने का मतलब है तो एक्जिट लोड यह होता है अच्छा बात टेक्स की बहुत सारे कमेंट्स में आपने बुच्छे सर टेक्स क्या लगता है सर टेक्स पहले चीज़ तो यह समझो कि आपकी इंकम स्लाब जो स्लाब में आ रहे हो उस लाब के हिसाब से तो लगेगा और एक साल के अंदर अग एक्स एक्जिट लोड लगेगा 15% टेक्स लगेगा गेंस पर यहां गेंस पर कह रहा है यानि कि अगर आपका 10,000 रुपे इंवेस्टेट है और उसमें एक हजार रुपे गेन है तो सर उस एक हजार पर 15% लगेगा ठीक है ऐसा नहीं कि 11,000 पर लेगा अच्छा अगला स्क्रॉल अगर एक साल बात करोगे तो 10% लगेगा आपके गेन पर अगेन यह गेन पर और अगर एक लाख अच्छा यह अच्छी बात है द्यान से सुनो सर अगर एक लाख से उपर आपका गेन है एक लाख से उपर अगर आपका गेन है तो ही यह 10% लगेगा अगर एक करके खोदी देख सकते हो तो कोई भी mutual fund में इन्वेस्ट करने से पहले आपको यह दो-तीन चीज़ें जरूर देखनी है तो पूरा प्लेलिस देख लो पूरा प्लेलिस डिस्क्रिप्शन में लिंक है पूरा प्लेलिस देखो समझो क्योंकि बात अभी भले 500 रुपा मैंना या सब्सक्राइब करोड़ों बन के आने वाला है वह एक करोड़ का 50 लाख रह जाए या पांच करोड़ का धाई करोड़ रह जाए चार करोड़ रह जाए तो ठीक बात नहीं है थोड़ा समय लगा लो अच्छे से वीडियो देख लो तब जाके इन्वेस्ट करना और एंजल पे अगर कर रहा है तो आपको मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है उससे आप डाउनलोड करके कर सकते हो बाकि आज के सेशन में अगर मजा आया बुद्धी खोलने वाली इंफॉमेशन आपके साथ शेयर करी तो मुझे कमेंट बॉक्स में लिखके बता दो मज़ लिखके बताइए